दोस्तों, अगर आप लोग onlineshopping करते हो या ऑनलाइन के ज़रिए कोई भी सामान बेचते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा देखना जरूरी है, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक नया ज़माने का फ्रॉड के बारे में बताने वाला हूं, जो कि मेरे साथ खुद हो चुका है और मैं इस चीज़ से बहुत ही परेशान हो चुका हूं और इसीलिए आज के इस वीडियो के जरिए वार्निंग टाइप का ये वीडियो बना रहा हूं। सबसे पहले मेरे बारे में थोड़ा सा आपको जानकारी दे देता हूं ताकि आप लोगों को बाद में इस फ्रॉड को समझने में आसानी हो जाए। देखिए दोस्तों, मैं एक इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नीशियन हूँ। हम अपने लैब पर या सर्विस सेंटर पर एलसीडी, एलईडी और भी बहुत सारे अलग-अलग इलेक्ट्रॉनिक्स का उपकरण जो होता है, जो घर के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, वो सारे रिपेयरिंग का काम करता हूँ। तो लगभग छः सात साल से रिपेयरिंग का काम कर रहा हूँ और छः सात साल के दौरान मैं इस सारे काम को रिकॉर्ड करके हमने यूट्यूब चैनल के ज़रिए शेयर कर रहा था ताकि बाकी लोगों को भी ये सारे काम सीखने को मिले। तो उस टाइम क्या हुआ कि दो तीन साल बाद ये हुआ कि जो चीज़ हम लोग रिपेयर करता हूँ ना, और रिपेयरिंग करने के दौरान जो इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स हम लोग उसके अंदर इस्तेमाल करता हूँ या यूज़ में लेता हूँ, वो अपने आसपास के मार्केट से बहुत सारे लोगों को नहीं मिलता है। तो जिन लोगों के मार्केट में आसपास ये सारे कंपोनेंट्स नहीं मिल रहा था, तो हमें रिक्वेस्ट किया कि आप अपने एक वेबसाइट बनाइए और उस वेबसाइट के ज़रिए हमारे को वो सारे सामान को दीजिए ताकि हम अपने रिपेयरिंग का काम को और भी अच्छे से कर सके, कोई भी डिवाइस है, कोई भी चीज़ ऐसा ही वापस ना जाए कंपोनेंट्स ना होने के वजह से। इसलिए हमने 2020 में डिसाइड करा कि हम जो रिपेयरिंग के दौरान चीज़ को इस्तेमाल करता हूँ, कोई भी पार्ट्स को इस्तेमाल करता हूँ, वो सारे के सारे अपने ऑनलाइन स्टोर के ज़रिए लोगों के साथ शेयर किया जाए और लोगों के पास भेजा जाए ताकि वो अपना रिपेयरिंग का काम को बहुत ही अच्छे से कर पाए। तो 2020 में मैंने ये चीज़ शुरू किया था और अभी तक बहुत ही अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिल रहा है मेरे को। लेकिन पिछले कुछ दिनों से क्या हो रहा है उस इंसिडेंट को मैं बताऊंगा। तो जब भी आप में से कोई भी लोग हमारे वेबसाइट से कोई भी चीज़ खरीदते हो और ख़रीदने के बाद आपको वो सामान मिलता है और जैसे ही मिलता है तो आपको क्या देखना है कि पैकेट को खोलने के बाद आपको पता चल रहा है कि अंदर तो सामान ही नहीं है, खाली डब्बा के डब्बा आपको जा रहा है। ये इंसिडेंट, पहला इंसिडेंट आपको देखने को मिल रहा है, जो कि मेरे पास दो तीन ऐसा केसेस आ चुका है। तो दूसरा केस ये होता है कि जैसे ही मैं कोई सामान को आप लोगों के पास भेजता हूँ ऑर्डर करने के बाद, और भेजने के बाद रास्ते में वो सारे सामान खो जाता है या गायब हो जाता है, मतलब कस्टमर के पास पहुंचता ही नहीं है। लेकिन इसके लिए हमारे पास पैसा भी ले लेता है, जो ट्रांसपोर्टेशन या जो भी delivery चार्जेस होता है वो मैं दे देता हूँ, फिर भी रास्ते में क्या होता है कि खो जाता है। ये जो दो इंसिडेंट मेरे साथ हो रही है पिछले कुछ दिनों के अंदर, तो ये चीज़ मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा। तो कुछ दिन पहले हमारे कस्टमर के पास से एक मेल आया कि आपने ये जो हमें प्रोडक्ट भेजा है, प्रोडक्ट को ओपन करने के बाद जब हमने देखा कि इस अंदर सिर्फ और सिर्फ बॉक्स पड़ा हुआ है और बॉक्स के अंदर कोई भी सामान नहीं है। हालांकि मैंने उसके अंदर पैकेजिंग करके सामान को भेजा था, लेकिन जब उसको ये प्रोडक्ट मिला या पार्सल मिला तो अंदर से प्रोडक्ट मिसिंग है।
लेकिन उसका जो वेट है ना, वेट बहुत पहले से बहुत ही ज़्यादा कम है, लेकिन पैकिंग भी सही करा हुआ था। ये चीज़ मेरे को दो तीन बार पहले भी आ चुका था, लेकिन पहले मैंने वो ट्रस्ट नहीं किया था क्योंकि उन लोगों ने मेरे को वीडियो नहीं भेजा था। लेकिन पिछले जो दिनों में ये मेरे पास एक वीडियो भेजा था, वीडियो को अच्छे से देखने के बाद पता चल रहा है कि हमने जो पैकिंग करके भेजा था ना सामान, अंदर से निकाल के वो सामान को बाहर निकाल लिया और उसके बाद कस्टमर को डिलीवर करा। तो ये चीज़ है ना, इस चीज़ को बचने के लिए आपको सबसे पहले अभी के लिए आपको एक टिप्स दे देता हूँ। हम लोग जब भी कोई भी सामान को पैकिंग करता हूँ, मैं आपको एग्जांपल के तौर पे दिखा देता हूँ। ये देखिए हमारे पास अभी एक ऑर्डर आया था जो कि 32 इंच रियलमी टीवी का मदरबोर्ड है। हमने इस तरीके से पैकिंग करा हूँ और इस तरीके से पैकिंग करने के बाद हमने एक लेबल यहाँ पे चिपकाया हुआ है। और ये पार्सल कहाँ से ऑर्डर आया है मैं आपको बता देता हूँ। ये उत्तर प्रदेश से आया है, बिजनौर, उत्तर यूपी बिजनौर से ये ऑर्डर आया है। और हम लोग इस तरीके से पैकिंग करके भेजता हूँ और भेजने के बाद यहाँ पे एक में वेबिल या इनवॉइस लगा देता हूँ, मतलब इसके अंदर एक स्लिप लगा देता हूँ जहाँ पे कस्टमर का पता लगा लिखा हुआ है, नंबर लिखा हुआ है, इसके अंदर क्या है वो लिखा हुआ है। और सबसे बड़ी बात है इस पैकेट का जो डायमेंशन है ना, इसके ऊपर लिखा हुआ है। उससे भी बड़ी बात है कि इस पैकेज का वेट यानी कि इसका जो वजन कितना है वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे 350 ग्राम इसका वेट है। अगर इसमें से निकाल के कोई भी बोर्ड निकाल लिया और उसके बाद सिर्फ और सिर्फ इसका जो डब्बा यानी कि जो कवर होता है, कवर अंदर दे, अंदर रह के वो डिलीवर कर दिया। तो इस चीज़ को बचने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, जब भी आपको कोई भी, आप मेरे से नहीं किसी भी जगह पे आप ऑर्डर कर रहे हो या किसी भी अमेजॉन, फ्लिपकार्ट आप या कोई दूसरा सेलर से आप कोई भी सामान को खरीद रहे हो ऑनलाइन, सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि ऊपर जो वेट लिखा हुआ है यानी कि वजन जो लिखा हुआ है ना 350 ग्राम, तो आपको वो सबसे पहले चेक करना पड़ेगा। वो ये पहला चीज़ होता है। लेकिन कहीं कहीं भी ऐसा भी होता है कि अंदर बोर्ड को निकाल के कोई ईंट पत्थर वगैरह डाल के दे देता है। तो ये सबसे पहला चीज़ यही होता है कि जो वजन लिखा हुआ है ना 350 ग्राम, अगर 350 ग्राम से 20-30 ग्राम कम हुआ तो भी चलेगा, क्योंकि हम लोग ज़्यादातर इसका वजन ज़्यादा करके देता हूँ ताकि ट्रांसपोर्टेशन के समय हमें इसको इसके लिए एक्स्ट्रा पैसा देना ना पड़े, इसलिए हम लोग थोड़ा सा 10-20 ग्राम जो है ना ज़्यादा इसके अंदर वेट लिख के रखता हूँ। लेकिन मान लीजिए 350 ग्राम का ये पैकेट है या पार्सल है और यहाँ से आपको 100 ग्राम मिल रहा है, मतलब आधे से भी कम, तो वहाँ में मान लीजिएगा कि कुछ गड़बड़ी हुआ है, इसके साथ कोई छेड़खानी हुआ है, तो आप क्या करिए कि इसको delivery मत लीजिए, आप डायरेक्टली Deliveryman को बोल दीजिए कि हमें ये प्रोडक्ट नहीं चाहिए, जहाँ से आया है उसी पर ही भेज दीजिए। इसमें क्या होगा कि जब हमारे पास ये प्रोडक्ट आएंगे तो हमारे पास आएंगे, जब डिलीवर करेंगे तो हमें पता होता है ना हमने पैकिंग करके भेजा हूँ तो इसके अंदर बोर्ड होगा कि नहीं, इसका वजन कितना है, हम लोग सारे चेक करके ही लेता हूँ। इसलिए जब आप वापस कर दोगे तो हमारे पास वो सामान अगर इसके अंदर से बोर्ड निकाल भी लिया है ना, वो हमारे पास देने के लिए नहीं आएंगे। तो उस केस में हम लोगों को ये लॉस्ट केस में यानी कि ये खो चुका है, तो उसके लिए हम लोग इसको रिपोर्ट कर देता हूँ और इसका जो भी कॉस्ट होता है हम लोग ले लेता हूँ। ये पहला इंसिडेंट हो गया। दूसरा इंसिडेंट आप ये कर सकते हो कि जब भी आप ये पार्सल को, प्रोडक्ट को लोगे ना, तो इसको ओपन करने से पहले एक वीडियो ज़रूर बनाइएगा। एक वीडियो का मतलब होता है कि आपको काट छाट नहीं करना वीडियो में। आप कैमरे को अपने मोबाइल का फ़ोन जो है ना, फ़ोन को आप ऑन करिए। ऑन करने के बाद ये जो यहाँ पे एक स्लिप लगा हुआ है, लेबल लगा हुआ है, तो ये आप सबसे पहले दिखाइए और उसके बाद इसको ओपन करना शुरू करिए। एक बात ध्यान में रखिएगा, जब आप इसको ओपन करोगे उस समय आपके वीडियोस के अंदर कोई भी काट नहीं होना चाहिए और एकदम जल्दी से खोलने की ट्राई कीजिएगा। और उसके बाद खोल के भी दिखाइए कि इसके अंदर सामान सही है या नहीं। इसमें क्या हुआ कि हमें भी प्रूफ मिल जाएंगे। जैसे कि पिछले कस्टमर ने मेरे को भेजा था, एक एंड्रॉयड बोर्ड ऑर्डर किया था जिसका कीमत लगभग चौबीस सौ रुपीज़, और उसने क्या किया कि अंदर से बोर्ड को निकाल लिया और उसके बाद कस्टमर को सिर्फ और सिर्फ खाली डब्बा उसके अंदर पैक करके डिलीवर कर दिया। उन्होंने क्या किया था, उसका तो वेट तो चेक नहीं किया था। ये इंसिडेंट हो रहा है मेरे साथ, इसीलिए आज की ये वीडियो बना रहा हूँ। तो आप चलिए दूसरा इंसिडेंट के बारे में आपके साथ बातचीत कर लेता हूँ। दूसरा इंसिडेंट क्या हुआ कि मान लीजिए कि आपने कोई भी सामान हमारे वेबसाइट से ऑर्डर किया, ऑर्डर करने के बाद हमने इस टाइप से पैकिंग करके आपके पास शिपिंग का भेज दिया और शिपिंग करने के बाद इसका जो ट्रैकिंग आईडी होता है वो ट्रैकिंग आईडी हम लोग आपको ईमेल के ज़रिए भेज देता हूं, ताकि आपको भी पता चले कि हमने आपका पार्सल को भेज दिया हूं, आपका पार्सल कितना दूर पहुंचा है, सारे जानकारी आपको मिलते रहे। इसलिए शिपिंग करने के बाद जो ट्रैकिंग नंबर होते हैं वो आपको ईमेल के ज़रिए भेज देता हूँ। और भेजने के बाद क्या होता है कि यहाँ से हमारे से पिकअप करके ले गया, ये जो पार्सल है ना कल पिकअप करके ले जाएगा और इकबाल के पास जैसे ही जाएंगे क्या होगा कि ये पार्सल रास्ते में खो जाता है। मतलब हमने यहाँ से तो सही से भेजा हूँ लेकिन कस्टमर तक नहीं पहुंचा है। ये इंसिडेंट भी हमारे साथ हो रहा है। तो इस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, सबसे पहले जो हमने ट्रैकिंग आईडी दिया हूँ, अगर कोई भी delivery से भेज रहा हूँ या ब्लू डार्ट से भेज रहा हूँ या कोई किसी दूसरे चीज़ के ज़रिए भेज रहा हूँ, तो उस कंडीशन में आप उस कंपनी को कॉल करके इसके बारे में रिपोर्ट दर्ज करा सकते हो कि हमने ये पार्सल ऑर्डर किया था, ये हमारा ट्रैकिंग नंबर, ये हमारा मोबाइल नंबर, लेकिन हमारे पास प्रोडक्ट नहीं पहुंचा है, रास्ते में कहीं खो चुका है। तो इसके लिए आपको एक रिपोर्ट करना पड़ेगा। रिपोर्ट करने के बाद आपको हमें बताना पड़ेगा। हमें मतलब अगर हमारे से कोई भी सामान आपने ऑर्डर किया है तो हमें आपको कॉल करके या व्हाट्सअप करके या ईमेल करके हमें बताना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, यहाँ से एक रिपोर्ट डाल देंगे और रिपोर्ट डालने के बाद कंपनी से बातचीत करके ये चीज़ कर लूँगा। तो अभी जो आपको जानकारी दिया हूँ ये सारे के सारे एक बायर के हिसाब से मैं आपको बताया। मतलब आप अगर ऑनलाइन पे खरीद रहे हो तो आपके लिए ये सारी चीज़ फॉलो करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप ऑनलाइन के ज़रिए कुछ चीज़ को आप सेल करोगे तो उसके लिए मैं एक delivery कंपनी के बारे में थोड़ा सा जानकारी दे देता हूँ। मैं लगभग पिछले चार साल से यानी कि 2020 से delivery कंपनी का सर्विस को इस्तेमाल कर रहा हूँ हमारे प्रोडक्ट को डिलीवर करने के लिए। लेकिन पिछले कुछ दिनों में मुझे delivery कंपनी बहुत ही ज़्यादा परेशान किया और निराश किया। क्यों? क्योंकि जब भी मैं कोई delivery के जरिए पार्सल को भेज रहा हूँ, कुछ दिन से देख रहा हूँ, और उसके बाद कोई भी सामान रास्ते में खो जाती है वह उसको लॉस्ट दिखा रहा है, तो उसमें क्या होता है कि वो हमने हमारे पास ऐसा कोई भी नंबर नहीं है delivery कंपनी के वालों की तरफ से कि हम उसके साथ बातचीत करके मैं इसका हालचाल पूछ सकूँ। लेकिन पहले था, लेकिन अभी के लिए वो हटा दिया है। और जब शिपिंग करने के लिए जो डैशबोर्ड होता है ना, डैशबोर्ड के अंदर भी कोई भी ऐसा सपोर्ट सिस्टम उसका अच्छा नहीं है। इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर आप एक नया सेलर हो तो आप delivery कंपनी से बचकर रहिए, क्योंकि ये दिन पे दिन बढ़ते ही जा रहा है इसका फ्रॉड केसेस। इसलिए मैं आपको मैं कहना चाहूँगा कि ब्लू डार्ट या कोई दूसरा सर्विस आप अभी के लिए इस्तेमाल में ले सकते हो। मैं अभी के लिए बात कह रहा हूँ, बाद में इन सारे लोगों का भी सर्विस खराब हो सकते हैं, लेकिन अभी के लिए अच्छा है। लेकिन delivery सबसे ज़्यादा मेरे ख्याल से घटिया लगा है, इसलिए आप नया सेलर बिल्कुल भी मत ट्राई कीजिएगा, क्योंकि जब आप कोई भी प्रोडक्ट को, सामान को शिप करोगे delivery के जरिए और अगर रास्ते में खो जाए या रास्ते में वो लॉस्ट हो जाए तो कहीं से भी आपको इसको कंप्लेन करने के लिए कोई भी मौका नहीं मिलेगा। मैंने लगभग बहुत सारे बार ट्राई कर चुका हूँ इसको रिपोर्ट करने में, लेकिन delivery का जो पोर्टल है जहाँ पे हम लोग शिपिंग करता हूँ वहाँ पे कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं देखने को मिला है। और ऑप्शन होगा भी तो लॉस्ट के लिए, यानी कि पार्सल प्रोडक्ट लॉस्ट के लिए कोई भी आपका टिकट भी क्रिएट नहीं होता है। मैंने दो चार पाँच बार देख भी चुका हूँ, कोई भी क्रिएट नहीं होता है। लेकिन अगर आप दूसरे तरीके से अगर मैं मेल करता हूँ तो भी हमें कोई भी रिप्लाई नहीं मिलता है। अगर ऑनलाइन के ज़रिए कोई भी रिपोर्ट दर्ज भी हो जाते तो उसका भी हमें अपडेट नहीं मिलता। अभी तक तो मेरे को नहीं मिला है। तो ये जो बहुत सारे नेगेटिव दिख मुझे पता चला है, मुझे फेस करना पड़ा है ना, बहुत ही ज़्यादा मुझे निराश किया है। इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि delivery जो शिपिंग सर्विस है वो अभी के अभी खत्म करने वाला हूँ और इसके लिए दूसरे कंपनी की तरफ जाऊंगा, क्योंकि दूसरे कंपनी थोड़ा सा ज़्यादा delivery के लिए पैसा लेता है, लेकिन वो लोग प्रोडक्ट को सही सलामत अपने कस्टमर तक पहुंचा देता है। तो यही सारे चीज़ दोस्तों आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए आज की ये वीडियो मैंने बनाया हूँ। और मुझे पता है कि इस वीडियो को पब्लिक करने के बाद delivery कंपनी के पास से रिपोर्ट भी आ सकते हैं या जो हमने रिपोर्ट डाल कर रखा हूँ उसका भी अपडेट आ सकता है। तो जो भी होगा दोस्तों उसके बारे में भी आपको अगले वीडियो में बता दूंगा। अगर वो चीज़ सॉल्व हो जाएंगे तो उसके बारे में भी बताऊंगा। मतलब जो भी बातचीत होंगे आगे delivery कंपनी के साथ वो सारे चीज़ आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसलिए दोस्तों अगर आप फ्यूचर में कोई भी ऑनलाइन सेलिंग करना चाहते हो और ऑनलाइन सेलिंग करने के लिए जो भी दिक्कत या परेशानी झेलना पड़ता है उसके बारे में अपडेट पाना चाहते हो, उसके साथ ही साथ आप इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयरिंग के बारे में सीखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, क्योंकि इस चैनल के अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयरिंग के रिलेटेड ही सारे वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे। उसके साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयरिंग के लिए जो भी सामान या कंपोनेंट्स या पार्ट्स आपकी जरूरत पड़ेगी उसके बारे में अपडेट देने के लिए ही मैं इस चैनल को बनाया था। और इस चैनल के अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स के रिलेटेड ही सारे चीज आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन आज की इस वीडियो का टॉपिक कुछ अलग है, क्योंकि ये मेरे को पर्सनली फील हुआ है कि इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाना चाहिए और आप लोगों को delivery कंपनी के बारे में जो भी फ्रॉड चल रहा है ना उसके बारे में आपको बताना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी प्रकार के वीडियोस अगर आप आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best.